पता नहीं लॉकडाउन के बाद आयुष्मान खुराना की फिल्म का क्या हो गया है, कोई फिल्म चल ही नहीं रही है। पहले बात करते हैं अनेक की, तो अनेक फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। उसने अपने पहले दिन का कलेक्शन किया था सिर्फ ढाई करोड़ और डॉक्टर जी की बात करें तो उसने तो साढ़े तीन करोड़ कलेक्शन किया था, लेकिन वो फिल्म भी फ्लॉप हुई थी। अब ये फिल्म रिलीज हो चुकी है action Hero, जो कि आयुष्मान खुराना की फिल्म है और इसने सबसे कम कलेक्शन किया है, मात्र डेढ़ करोड़ इसने कलेक्शन किया है। इस फिल्म का बजट है पैंतालीस करोड़, लेकिन ये फिल्म लगता है ये फिल्म भी फ्लॉप साबित होगी, क्योंकि इससे कुछ अच्छा रिस्पांस नहीं मिल रहा है ऑडियंस की तरफ से। जो होता है ना, ऑडियंस की तरफ से कुछ बेहतर रिस्पांस नहीं मिल रहा है जो कि ये फिल्म को हिट करवा सके। तो लगता है लॉकडाउन के बाद आयुष्मान खुराना का लक साथ नहीं दे रहा है। लेकिन आने वाली फिल्मों में क्या आयुष्मान खुराना अपने आप को बेहतर साबित कर सकते हैं? एक्टिंग वाइज तो वो बेहतर हैं, लेकिन स्क्रिप्ट वो अच्छी चुन नहीं रहे हैं। और ये उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि जो ये एक्शन हीरो फिल्म है ये लॉकडाउन के बाद इन्होंने साइन किया था। मतलब इन्होंने लॉकडाउन के बाद ये समझा था कि एक एक्शन फिल्म कर लेते हैं, लेकिन बाई चांस ये फिल्म चलेगी नहीं, क्योंकि पहला दिन डेढ़ करोड़ और बजट है पूरे फिल्म का पैंतालीस करोड़, तो बहुत मुश्किल है कि ये फिल्म तीस करोड़ भी पार कर ले। अब देखते हैं क्या होता है, ऑडियंस क्या चाहती है। लेकिन आयुष्मान खुराना को अब अच्छे अच्छे स्क्रिप्ट की तलाश करनी चाहिए। डॉक्टर जी में हमने इनको देखा था कि बहुत अच्छा इन्होंने जो प्ले किया था, लेकिन थोड़ा मोड़ा वहाँ पे क्रिंज हो गया था इनका कॉमेडी, लेकिन एक्टिंग बेहतर थी इनकी। अब आगे देखना है ये कौन सी कौन सी स्क्रिप्ट लाते हैं। लेकिन ये भी बहुत मज़ेदार बात है कि ड्रीम गर्ल टू आने वाली है, जिसमें अनन्या पांडे इनके साथ देखने वाली है। अब अनन्या पांडे साथ है तो देखते हैं अब अनन्या पांडे इनके कैरियर का क्या करती हैं। मैं इतना ही कहूँगा कि आयुष्मान खुराना बहुत ही बढ़िया एक्टर हैं, लेकिन अब वो स्क्रिप्ट अच्छे चुने तभी उनका कैरियर और भी ज़्यादा बढ़ सकता है, क्योंकि लॉकडाउन के बाद ऑडियंस का टेस्ट पूरी तरह से चेंज हो गया है। बहुत अलग-अलग फिल्में चल रही है, जैसी कांतारा और जो कि seven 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 Charlie film आई थी, ऐसी ऐसी फिल्में चल रही है जिसकी कहानी तो लाजवाब है और ऑडियंस इस फिल्मों को बहुत ज़्यादा पसंद कर रही है। तो आयुष्मान खुराना को भी अच्छी अच्छी स्क्रिप्ट चुननी चाहिए और ऑडियंस को देख के डिसाइड करना चाहिए कि कौन सी फिल्म चलने वाली है। वैसे आयुष्मान खुराना तो एक्सपेरिमेंट के लिए जाने जाते हैं और अलग-अलग तरह की फिल्में करते हुए वो जाने जाते हैं।